अस्सलाम वालेकुम जी। So in this lesson we are going to learn more about the quick selection tool, the lasso tool and the polygonal lasso tool. ठीक है, तो Quick Selection Tool लेते हैं और यहाँ पे कुछ ऑरेंजेस को सेलेक्ट करते हैं। मैं यहाँ से अपनी कीबोर्ड से राइट स्क्वायर ब्रैकेट प्रेस कर रहा हूँ और इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। तो क्विकली अपने इस ऑरेंज को सेलेक्ट करते हैं। मैं यहाँ पे क्लिक्स करता हूँ और हम अपने इस ऑरेंज को सेलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो अगर कुछ इस तरह के पार्ट्स हैं यहाँ पे हम लोग lasso tool को यूज़ करेंगे। तो मैं lasso tool लेता हूँ। तो इसको आप लोग बिल्कुल बड़ा फ्री हैंडली यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हम ब्रश को यूज़ करते हैं, पेंसिल को यूज़ करते हैं। तो क्योंकि हमने इस सिलेक्शन को इस वाली सिलेक्शन के अंदर ऐड करना है, तो मैं अपने कीबोर्ड से प्लस को क्लिक करता हूँ और मैंने क्लिक करके रखा हुआ है और मैं इसको यहाँ से ड्रैग करता हूँ और इसके बाद इसको अंदर की तरफ मूव कर लेता हूँ। ठीक है, तो ये थोड़ा सा एरिया बैकग्राउंड का सेलेक्ट हो गया। तो मैं अपने कीबोर्ड से ऑल्ट को प्रेस कर रहा हूँ और इस एरिया को हम रिमूव कर लेते हैं। ठीक है, तो lasso tool से आप लोग बड़ी क्विकली जो इस तरह के एजेस हैं उनको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अपने कीबोर्ड से शिफ्ट को प्रेस करते हैं और इस सिलेक्शन को ऐड कर लेते हैं अपनी मेन सिलेक्शन के अंदर। इसी तरह इस पार्ट को देखते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ ब्लैक डॉट्स नज़र आ रहे हैं। तो मैं अपने कीबोर्ड से ऑल्ट को प्रेस कर रहा हूँ, आपको एक माइनस का सिंबल नज़र आ रहा है और ये वाला पार्ट हम इसमें से रिमूव कर लेते हैं। ठीक है जी, और इसको हम लोग थोड़ा सा देखते हैं कि मज़ीद सिलेक्शन कैसे बेहतर हो सकती है। सो यहाँ पे आपको ये वाला पार्ट इंक्लूड करना है। अपने कीबोर्ड से शिफ्ट को प्रेस करें और इस पार्ट को भी अपनी सिलेक्शन में शामिल कर लें। सो मज़ीद आप लोग देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे कुछ ग्रीन पार्ट्स बैकग्राउंड के नज़र आ रहे हैं, तो कीबोर्ड से ऑल्ट को प्रेस करें और इस पार्ट को अपनी सिलेक्शन से रिमूव कर दें। ठीक है जी, तो ये हमने ऑरेंज एक सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद हम इस ऑरेंज की तरफ आते हैं। तो यहाँ पे हम दोबारा Quick Selection Tool लेते हैं और मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ, अपने लीव्स को सेलेक्ट करते हैं। इस पार्ट के लिए इसका साइज़ स्मॉल कर लेते हैं और मैं दोबारा यहाँ पे क्लिक करता हूँ, थोड़ा सा बड़ा करते हैं।
ठीक है, तो इसके लिए हम लोग lasso tool use कर लेंगे। यहाँ पे क्लिक करते हैं जी। सो let's see कि क्या रिजल्ट्स हैं। ठीक है, मज़ीद इसके लिए भी lasso tool का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो मैं यहाँ से lasso tool लेता हूँ और ये वाला पार्ट जो कि Quick Selection Tool से हमें मुश्किल हो रही थी, मैं अपने कीबोर्ड से शिफ्ट को प्रेस करता हूँ और इस पार्ट को हम एक तरह से ड्रॉ करके इस सिलेक्शन में ऐड कर लेते हैं। ठीक है, सो आप मज़ीद देख सकते हैं कि आप इसको अगर रिफ़ाइन करना चाहते हैं so you can further refine the selection. अब ये जो बैक साइड वाला पार्ट ऑरेंज का, इसको भी इंक्लूड करते हैं, शामिल करते हैं सिलेक्शन के अंदर। सो ऑरेंज हमारा यहाँ से Quick Selection ने मिस कर दिया है, इसको भी हम शामिल कर लेते हैं। ठीक है जी, यहाँ पे अगर आप कॉर्नर्स को देखें तो ये ब्लैक एरिया बैकग्राउंड का नज़र आ रहा है, इसको रिमूव कर लेते हैं। ठीक है, इस पार्ट को शामिल करते हैं जी। ठीक है, इस एरिया को रिमूव कर लेते हैं। So this is how you can use the combination of the selection tools. जैसे कि यहाँ पे हमने Quick Selection Tool और lasso tool का इस्तेमाल किया, इसी तरह से आप दो टूल्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है जी, ये वाला पार्ट हमें चाहिए मेन सिलेक्शन के अंदर, इसको भी इंक्लूड कर लेते हैं। और इसके अलावा हमें ये वाला पार्ट भी चाहिए, जो ऊपर वाला पार्ट है उसको बाद में ऐड करते हैं। ठीक है, पहले इस पार्ट को ऐड कर लें, इसके बाद अब इसको भी ऐड कर लेते हैं। ठीक है जी, ये हमारा रिमेनिंग है। यहाँ पे आते हैं और इस पार्ट को भी मेन सिलेक्शन में ऐड कर लेते हैं, इसको रिमूव कर लेते हैं, इसको भी ऐड करते हैं और ये वाला पार्ट आपका रह गया। ठीक है, बाकी आप ऑरेंज देख सकते हैं कि ऑरेंज में अगर आप मज़ीद रिफाइनमेंट रिक्वायर्ड है सो you can मज़ीद रिफाइन द सिलेक्शन।
ठीक है, इसके बाद हम बिल्कुल ऐसे ही करेंगे जैसे हमने कंट्रोल सी किया था। एक नई फ़ाइल में जाते हैं, इसको डिलीट कर लेते हैं। यहाँ पे हम दोबारा से मैं कंट्रोल वी कर रहा हूँ और ये जो हमने अभी रिसेंट सिलेक्शन की है वो उसने वहाँ से उन पिक्सल्स को कॉपी किया और यहाँ पे उन पिक्सल्स को पेस्ट कर दिया। सो, कुछ इस तरह से आप लोग lasso tool और Quick Selection Tool का इस्तेमाल करते हुए अपने ऑब्जेक्ट्स की सिलेक्शन कर सकते हैं। ठीक है, और आप कम्बिनेशन ऑफ सिलेक्शन टूल्स भी यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर बहुत एक स्क्वेयर इमेज है या रेक्टेंगुलर इमेज है, जो भी आप ऑब्जेक्ट क्रॉप करना चाह रहे हैं किसी मेन इमेज के अंदर से, सो आप इस टूल का इस्तेमाल करें और जो बाकी थोड़ी बहुत डिटेल्स रह जाएंगी वहाँ पे आप Quick Selection Tool यूज़ कर लें या lasso tool इस्तेमाल कर लें। So it's very important to know कि डिफरेंट टूल्स डिफरेंट सिनेरियोज़ में कैसे इफेक्टिवली यूज़ किए जा सकते हैं। इसके बाद हम लोग पॉलीगॉन lasso tool और मैग्नेटिक lasso tool, इन दोनों का इस्तेमाल करेंगे in the very next lesson. So thank you so much for your time.